जेहीन दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके इपनी यूटूब चेनल डिफेंस चेंपियन में दोस्तों आप सभी कैंडियर्स के लिए बहुती बड़ी खुस कबरियाज लेकर आया हूँ इस वीडियो के साथ इंडियन एर फोर्स की ओर से सी गूर्फ की वेकेंसी फिर से आ चुकी है पहली 225 पोस्ट पे आपकी वेकेंसी आई थी उसके बाद में 1555 के आसपास जो टोटल पोस्ट थी उसकी वेकेंसी आई थी उनका एक्जामिनेसन अभी फिलाल चल रहा है और काफ जोइन नहीं किया तो डिफेंस चेंपियन टेलिग्राम गूर्फ को जोइन कर लीजिए जिसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स ने दे रहा है चले गाई स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और जो इनफोर्मेशन है वो आपके साथ मैं सेर करने वाला हूं औ सब इनफोर्मेशन इसी यूडियो के अंदर मिल जाए तो दोस्तों आप देख सकते हैं भारती वायू से ना इंडियन एर फोर्स डायरेक्ट रिकूट्मेंट ओफ ग्रूप सी सिविलियन पोस्ट इन इंडियन एर फोर्स यहां पर दे रखा है इंडियन एर फोर्स की और स पोस्टल एडरस है यहां पर पोस्ट है यानि कौन सी पोस्ट है जो आपको काम क्या करना पड़ेगा जैसे यहां पर एक्जामपल के तोर पर कुक दे रखा है मेस स्टाप दे रखा है मल्टी टास्किंग स्टाप यानि MTS है उसके बाद में हिंदी टाइप इस्ट है ओके इस तरीके से सभी परकार की यहां पर post की detail यहां पर दे रखे है total vacancy कितनी है इसके लिए यहां पर दे रखे है ok से समझना जरूर है क्योंकि category wise आपकी यहां पर post होने वाले है ok यहां पर UR का mean हो गया general, OBC का यानि OBC हो गया ok SC वाले, ST वाले, EWS वाले और PWBD वाले और ESM वाले यहां पर information अच्छे तरीके से दे रखे है तो वाईज आप अच्छे तरीके से इस notification को हैं देख सकते हैं यहां पर screenshot भी ले सकते हैं कोई बड़ी बात नहीं है वाईज सबसे पहले में आपके लिए बात करता हूँ age limit की तो age limit आपकी ठारा वर्स लेकर 25 वर्स तक के candidates इसको apply कर सकते हैं फोरम को और तीन वर्स का age relection मिलेगा OBC वाले student को यदि उसके पास cast certificate है तो ओके पाँच वर्स का मिलेगा SC और ST वाले students को departmental employees यहां पर information दे रखे हैं तो कितने वर्स तक आपको job करनी होती है वो information यहां पर दे रखी है तो गईज अच्छी तरीके से समझ गए होंगे यहां पर superintendent store की post है और LDC की post है हिंदी टाइपिस्ट की है store keeper की है civilian mechanical transport driver की vacancy भी है और cook की है तो सारी information यहां पर दे रखी है और salary भी आपको लगबग यहां पर दे रखी है कौन सी किस तरीकी का काम करना है और यहां पर education और qualification भी आपका अच्छे तरीके से दे रखा है experience क्या होना चाहिए आपको तो यहां पर अच्छे तरीके से दे रखा है तो में भी कोई problem आपको नहीं आएगा ओकी गाईज तो यह आप अच्छे तरीके से चेक कर लीजीगा तो जो आपका qualification है उसके according ही आपको फोर्म फिलब करें जो examination है वो बहुत language गंदर आएगा और मैं आपको बताना चाहूंगा offline examination होगा ठीक है offline examination इसका होने वाला है बिल्कुल normal paper आता है यदि आप अच्छे से मेहनत करोगे तो आपका selection निकल जाएगा आपको क्या करना है यहाँ पर देखिए how to apply process आपको दे रखा है सब कुछ इसमें forum को fill up कर लिजी और forum fill up करने के बाद में सब कुछी information आपको यहाँ पर check कर लेना है ठीक है और यहाँ पर सारा information वैसे दे रखा है जनरल instruction भी आपको दे रखे है और इसका last date मैं आपको बताने वाला हूँ यह जो forum का print है यह आपको मिल जाएगा guys ओकी यह जो forum का print है आप इसको निकलवा लेना है cyber case से और इसको आपको fill up करना है और यह आपको post ओप इसके मादे में से इसको fill up करके और भी document से जो साथ में बेजने है तो मैं आपको इसको proper video आपके लिए लेकर आने वाला हूँ जल्द ही और सभी student जो इच्छुक है C group के लिए वो इसमें apply कर सकते हैं पूरे भारत के लिए vacancy है और जो आपकी category के according जो भी vacancy है post है वो देर रखिये यहाँ पर और यहाँ पर आपकी last date के में बात कर लेता हूँ ओके last date आपकी कितनी है लगभग गाईज यह 24 जो जुलाई के ख़वार के अंदर आया था जो employment news वाला होता है तो यहाँ पर गाईज इसके अंदर आप देखे 6 days यह जो आप add कर दीजे इसके अंदर और लगभग आईज आपका 23 यह 24 तक ही मान के चलिए ओके 23 और 24 अगस्त तक इसका फोर्म आप फिलब कर सकते हैं और आपने टेलिग्राम गूर्प को जोइन नहीं किया तो जोइन कर लीजे अभी ताकि latest update सबसे पहले आपको सही समय पर मिल सके और आपने अभी तक YouTube चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो जरूर से जरूर सबस्क्राइब कर दीजे ताकि अगामी वीडियो के notification आपको सही समय पर पहुंच सके है इस से related कोई भी आपका doubt है तो आप टेलिग्राम से direct है message कर सकते है